नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करेंगे दोस्तों खड़े मसाले किस तरह से आप इसका बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों साबुत मीट मसाला आपके सामने कुछ इस तरह से हम इस पैकेट में दिखा रहे हैं आपको, ये कितने का है दोस्तों। तो दोस्तों आपको हम दिखा रहे हैं, ये देखिए आपके सामने कुछ पंद्रह ग्राम पैकिंग है और बारह रुपये एम आर पी लिखी हुई है। तो दोस्तों अब हम आपको इसमें बताएंगे इसका वेट कितना है। तो देखिए आपको हम लाइव दिखा रहे हैं, इसका वेट दोस्तों कुछ पंद्रह ग्राम है, पंद्रह ग्राम के लमसम में इसका वेट है। तो दोस्तों इसका वेट कुछ पंद्रह ग्राम, कितना कितना ग्राम ये पैक करा गया है हम आपको ये चीज़ बताएंगे, कितना कितना ग्राम इसमें पैक किया गया है। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए, स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस पाउच को अब मैं फाड़ने वाला हूँ मैं, तो आप देख पा रहे हैं पाउच को हमने फाड़ लिया है। अब खड़े मसाले आपके सामने ओपन कर रहा हूँ मैं पूरा। तो दोस्तों टोटल मसाला आप देख पा रहे हैं इसमें तेरह ग्राम के लमसम में ही कुछ मसाले हैं इसमें। तो दोस्तों हमारे साथ वीडियो में आप बने रहिए, तभी आप जान पाएंगे कि इस बिजनेस में कितना हमें
वही मसाले हैं जो हमने अलग अलग करके अभी आपको दिखा रहे हैं लाइव। इस पैकेट में ही जो मसाले हैं दोस्तों उसे हमने अलग अलग कर लिया है। अब आप आपको हम दिखाएंगे इसमें कितना कितना ग्राम पैक था और कितना कैसे किलो पड़ेगा और क्या ग्राम क्या कॉस्ट है। दोस्तों पहला है फूल, जो चार सौ रुपये के जी मार्केट में मिल जाता है दोस्तों। दो ग्राम की पैकिंग है फूल की, आप देख पा रहे हैं दो ग्राम फूल है, चार सौ रुपये के जी के हिसाब से मार्केट में मिल जाता है। अस्सी पैसे इसका कॉस्ट पड़ रहा है दोस्तों, अस्सी पैसे। दूसरा है दोस्तों दालचीनी, आप देख पा रहे हैं दालचीनी। दालचीनी भी दो सौ रुपये किलो के हिसाब से मार्केट में होलसेल के रेट से मिल जाता है दोस्तों। दो ग्राम की पैकिंग है और इसका कॉस्ट दोस्तों चालीस रुपये कुछ चालीस पैसे पड़ रहा है दोस्तों, I am sorry चालीस पैसे पड़ रहा है। तीसरा दोस्तों जीरा है, आप देख पा रहे हैं जीरा। दोस्तों जीरा कुछ दो सौ रुपये किलो के हिसाब से मार्केट में होलसेल के हिसाब से मिल जाता है, दो सौ रुपये किलो। और पाँच ग्राम की पैकिंग है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं पाँच ग्राम। एक रुपये कॉस्ट इसका पड़ रहा है, एक रुपये एक रुपये जीरा का कॉस्ट पड़ रहा है दोस्तों। नॉइस के लिए माफ़ी चाहूँगा।
दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, तभी आप समझ पाएंगे खड़े मसाले के बिजनेस में कितना मार्जिन है, कितना कॉस्ट है, क्या हिसाब से कंपनियां इसे बनाती है, क्या हिसाब से बेचती हैं। अब चलते हैं दोस्तों, काली मिर्च है, देख पा रहे हैं आप दोस्तों। मैंने दोस्तों काली मिर्च लमसम में कुछ आपको दिखा रहा हूँ। काली मिर्च दो ग्राम है दोस्तों, जायफल भी उसके साथ में ही है, आधा ग्राम है, लवांग भी आधा ग्राम है और बड़ी इलायची दोस्तों एक ग्राम के लमसम है और छोटी इलायची दोस्तों आधा ग्राम के लमसम है। ठीक है, ये मेरे हाथ में जो दोस्तों लवांग है मैंने रखा भी, और ये जो जायफल है देख पा रहे हैं आप। तो दोस्तों जायफल की प्राइस ढाई हज़ार रुपये किलो है, आधा ग्राम है यानी बासठ पैसा पड़ गया। और सात सौ रुपये लवांग है दोस्तों, आधा ग्राम यानी पैंतीस पैसे पड़ गया। बड़ी इलायची छः सौ रुपये के जी है, एक ग्राम यानी साठ पैसे पड़ गया। छोटी इलायची दोस्तों पैंतीस सौ रुपये किलो है जो कि आधा ग्राम है, एक रुपये पचहत्तर पैसे पड़ गया। दोस्तों टोटल कॉस्ट इसमें आ रही है छः रुपये बयालीस पैसे। इस पैकेट की कॉस्ट आ रही है छः रुपये बयालीस पैसे। तो दोस्तों ये मार्केट में एम आर पी मैंने आपको लाइव दिखाया बारह रुपये है और पंद्रह ग्राम की पैकिंग है पन्ने सहित। तो दोस्तों ये मार्केट में होलसेल इसे बेचते हैं कितने में? होलसेल में नौ रुपये में बेचते होंगे होलसेलर, मतलब मैन्युफैक्चरर नौ रुपये में इसे बेचते होंगे और दुकानदार इसे बारह रुपये में सेल करता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या मार्जिन है। और दोस्तों पैकिंग की प्रक्रिया में आपको दिखाऊंगा किस तरह से लोग डिस्काउंट देते हैं और क्या करते हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से लोग उसमें कुछ नया नया स्कीम चलाते हैं। तो दोस्तों ये पैकिंग है, देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ अब। इस तरह से दोस्तों एक बड़ा पाउच होता है जिसमें पच्चीस, तीस या पचास पैकेट का एक बड़ा पाउच बनाया जाता है। दोस्तों आप देख पा रहे हैं पाँच पैकेट खरीदने पर एक स्टील का तसला फ्री, यानी इस तरह से कुछ डिस्काउंट चलाया जाता है मसालों के बिजनेस में। दोस्तों आप देख पा रहे हैं, अब आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, देखिए इस तरह से कुछ पैकिंग है, छोटे-छोटे पाउच इसमें डालकर कुछ पचास पीस का एक बड़ा पैकेट बनाया जाता है, फिर उसे मार्केट में सेल किया जाता है। दोस्तों देख पा रहे हैं आप, एक छोटा सा पाउच हमने निकाला उसमें से, तो कुछ इसी तरह से दोस्तों पचास पीस होता है इसके अंदर और इसे दुकानदार किराने पर सेल करते हैं होलसेल में। तो इसी तरह से दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करते रहिए ऐसी वीडियो के लिए। नमस्कार।